नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। महाशिवरात्रि के पावन अवसर पर भगवान शिव आपकी हर इच्छा पूर्ण करेंगे। देवों के देव महादेव आपकी हर मनोकामना पूर्ण करेंगे। तो हमारे साथ बने रहिए, हम आपको बताएंगे कि महाशिवरात्रि के महा उपाय होगी हर इच्छा पूरी, धन की प्राप्ति, शीघ्र विवाह, संतान प्राप्ति, बीमारियों से होगी छुटकारा। बने रहिए हमारे साथ, हम आपको एक एक चीज़ बताएंगे, एक एक उपाय बताएंगे, ताकि आपको इस महाशिवरात्रि पर जो भी आपकी समस्याएं हैं वो समस्याओं से आप छुटकारा पा सकते हैं। तो हम सीधा चलते हैं महा उपाय पर। जो पहला महा उपाय है वह है संतान प्राप्ति की उपाय। देखिए, अगर आप संतान प्राप्ति चाहते हैं या आपको संतान प्राप्ति में कोई मुश्किल आ रही है या कोई दिक्कत आ रही है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले भगवान शिव को पतली जल की धारा अर्पित करें। शुद्ध घी शिवलिंग पर लगाएं। घी अर्पित करते समय नमः शिवाय नमः शिवाय बोलते रहें। फिर शिवलिंग पर पतली जल की धारा अर्पित करें और पति पत्नी एक साथ अपना हाथ पकड़कर संतान प्राप्ति की प्रार्थना करें। उसके बाद इस मंत्र, जो मैं मंत्र आपको बता रहा हूं, इस मंत्र का कम से कम आपको एक सौ आठ बार जप करना है। मंत्र क्या है? मंत्र है ओम पार्वती प्रिय नंदनाय नमः, ओम पार्वती प्रिय नंदनाय नमः। तो अगर आप ये उपाय करते हैं और भगवान शिव से आप प्रार्थना करते हैं तो निश्चित रूप से आपकी संतान की जो प्राप्ति की जो समस्या है वो निश्चित रूप से आपको संतान की प्राप्ति होगी। अब इसका एक दूसरा उपाय भी है। क्या करना है आपको? शिवरात्रि के दिन आटे से ग्यारह शिवलिंग आप बनाएं और इस शिवलिंग का आप ग्यारह बार इनका जलाभिषेक करें, यानी जल से आपको इसका अभिषेक करना है। इस उपाय से भी संतान प्राप्ति के योग बनते हैं। तो आप ये दो उपाय कर सकते हैं महाशिवरात्रि के दिन रात के समय में, और सुबह के समय में भी चाहे तो आप कर सकते हैं। अब जो दूसरी उपाय है वह है धन प्राप्ति के महा उपाय। महाशिवरात्रि के धन दिन आप धन की प्राप्ति कैसे कर सकते हैं? तो इसके लिए आपको क्या करना है, रात्रि के समय दूध, दही, शहद, शक्कर और घी से भगवान शिव का अभिषेक करें। लेकिन ध्यान रहे, एक एक करके ये चीज़ें आपको अर्पित करने हैं, एक साथ नहीं मिलाएं इसको। आपको पहली बार दूध, फिर दही, फिर शहद, इस तरह से सारी चीज़ें आपको अर्पित करनी है। इसके बाद जल की धारा भगवान शिव शिवलिंग पर अर्पित करें। उसके बाद आपको एक मंत्र की जाप करनी है। मंत्र क्या है सुनिए, ओम पार्वती पतिये नमः, ओम पार्वती पतिये नमः। इसका आप यथाशक्ति जप करें। फिर भगवान शिव से धन प्राप्ति के लिए प्रार्थना करें तो निश्चित रूप से आपको धन की प्राप्ति होगी, अगर आप ये उपाय महाशिवरात्रि के दिन करते हैं तो। इसके साथ साथ एक उपाय आप और कर सकते हैं। महाशिवरात्रि के दिन धन प्राप्ति के लिए मछलियों को आटे की, गेहूं की आटे की 108 गोलियां खिलाएं। तो आपको आटा गूंथ लेना है, उसकी छोटी छोटी 108 गोलियां बना लें। उसके बाद आप मछलियों को खिलाएं और 108 गोलियां खिलाते समय आप om namah shivaya, om namah shivya मंत्र का जाप करते रहें। तो इससे भी निश्चित रूप से आपको धन की प्राप्ति होगी। ये ट्रायल एंड टेस्टेड उपाय है, अगर आप इसको करेंगे तो आपको निश्चित रूप से इसका फायदा मिलेगा। अब जो तीसरी महा उपाय है वो है रोजगार या नौकरी के लिए क्या करें शिवरात्रि के दिन। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सुबह शिवरात्रि के दिन जल धारा से भगवान शिव का अभिषेक करें और जल की धारा का अभिषेक करते समय मन ही मन नमः शिवाय नमः शिवाय नमः शिवाय कहते जाएं। फिर संध्या काल को शिव मंदिर में ग्यारह घी के दीपक जलाएं। इसके बाद शिव जी से रोजगार की प्राप्ति की प्रार्थना करें। निश्चित रूप से आपको रोजगार की जो समस्या है उस समस्या से आपको निजात मिलेगी और आपको रोजगार मिल जाएगा। इसके साथ साथ अगर आपको नौकरी में कोई दिक्कत आ रही है, अगर आप नौकरी कर रहे हैं उसमें दिक्कत आ रही है या नौकरी मिलने में दिक्कत हो रही है, तो इसके लिए क्या करना है, शिवरात्रि के दिन शिवलिंग पर 21 बेलपत्र पर आप चंदन से om namah shivya लिखें और इसको लिख करके आप भगवान शिव शिवलिंग पर चढ़ाएं एक एक करके। निश्चित रूप से आपको नौकरी का योग बन जाएगा आपके लिए और आपको नौकरी मिल जाएगी। तो ये उपाय एक खास उपाय है जिससे आप अपने रोजगार की समस्याओं को या आपको आपको जो नौकरी की समस्या है उसका भी आप समाधान कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो खास उपाय है, बीमारियों से छुटकारा पाने के लिए आप क्या करें। महाशिवरात्रि एक ऐसा दिन है जिस दिन आपको अगर कोई बीमारी है, कोई ऐसी बीमारी है जिसका समाधान आपको नहीं मिल पा रही है, तो इस दिन ये उपाय करके आप अपनी बीमारियों से भी छुटकारा पा सकते हैं। क्या है उपाय? चंदन का इत्र, चंदन का जो परफ्यूम है, चंदन का इत्र शिवलिंग पर अर्पित करें और मन ही मन हर हर महादेव हर हर महादेव बोलते रहें। फिर शिवलिंग पर जल की धारा अर्पित करना है। अच्छे स्वास्थ्य के लिए भगवान से प्रार्थना करें, भगवान शिव से प्रार्थना करें। इस मंत्र का जो मंत्र मैं आपको बता रहा हूं, कम से कम एक माला या ग्यारह माला आप जाप करें। मंत्र है ओम जुम शाह माम पाले पाले, ओम जुम शाह माम पाले पाले। मंत्र का जाप रुद्राक्ष की माला से करना है। तो अगर आप ये उपाय महाशिवरात्रि के दिन कर लेते हैं तो निश्चित रूप से आपकी जो बीमारी है वो बीमारी से आपको छुटकारा मिल जाएगा। ये हंड्रेड परसेंट श्योर है, ये तय है। आप इसको करके देखें, आपकी बीमारी छूमंतर हो जाएगी।
अब जो पांचवी महा उपाय है, शीघ्र विवाह के लिए क्या करें? अगर आपकी शादी नहीं हो रही है, आप चाहते हैं कि आपका शीघ्र विवाह हो जाए, तो इसके लिए क्या करना है? पीले वस्त्र धारण करके शिव मंदिर जाएं महाशिवरात्रि के दिन। शिवलिंग पर उतने बेलपत्र अर्पित करें जितनी आपकी उम्र है, और हर बेलपत्र के साथ नमः शिवाय नमः शिवाय नमः शिवाय कहते रहें। अगर मान लीजिए आपकी उम्र है तीस साल, तो आपको भगवान शिव शिवलिंग पर तीस बेलपत्र अर्पित करने हैं एक एक करके, और हर एक बेलपत्र के साथ आपको बोलना है नमः शिवाय नमः शिवाय नमः शिवाय। शीघ्र विवाह की प्रार्थना करें, आपकी इच्छा पूर्ण होगी। अगर विवाह में कोई अड़चन आ रही है तो शिवरात्रि के दिन शिवलिंग पर केसर मिला हुआ दूध आप चढ़ाएं, इससे भी जो विवाह में अड़चन आ रही है तो वो अड़चन खत्म हो जाएगी। तो ये उपाय करेंगे तो निश्चित रूप से आपकी विवाह शीघ्र रूप से शीघ्र विवाह आपकी शीघ्र विवाह का जो योग है उसका योग बन जाएगा। इसके साथ साथ जो खास उपाय है, सुखद वैवाहिक जीवन। अब तो शादी नहीं हो रही है, वैवाहिक जीवन सुखद हो, इसके लिए क्या उपाय करें? मैंने आपको पहले बताया कि अगर आपकी शादी नहीं हो रही तो शीघ्र विवाह के लिए क्या उपाय करें। अगर शादी हो गई है, आपकी वैवाहिक जीवन सुखद नहीं है, तो सुखद वैवाहिक जीवन के लिए आपको क्या करना है? पति पत्नी एक साथ शिवलिंग पर जलधारा अर्पित करें। अर्पित करते समय शिव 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 बोलते जाएं। इसके बाद शिवलिंग पर गुलाब की पंखुड़ियां अर्पित करें और सुखद वैवाहिक जीवन की प्रार्थना करें। आपकी इच्छा पूर्ण होगी, आपका वैवाहिक जीवन सुखद होगा। इसके साथ साथ शिक्षा और एकाग्रता के लिए क्या उपाय करें? भगवान शिव महाशिवरात्रि के दिन अगर आपको शिक्षा में, आपके एजुकेशन में या आपकी कंसंट्रेशन में कोई प्रॉब्लम है, कोई समस्या है, तो इसका भी उपाय है। क्या करें आप? शिवरात्रि के दिन भगवान शिव को दूध मिला हुआ जल अर्पित करें, लेकिन जल में थोड़ी मात्रा में आपको दूध मिलाना है और इसी धारा, इस मिला हुआ जल को, दूध मिला हुआ जल को, इसकी धारा लगातार शिवलिंग पर आप गिराते रहें और धारा गिराते समय शिव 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 कहते जाएं। शिवलिंग से स्पर्श करा के पांच मुखी रुद्राक्ष आप धारण करें। एक आपको रुद्राक्ष ले लेना है पांच मुखी, और पूजा करने के बाद ये रुद्राक्ष आप शिवलिंग पर स्पर्श करा करके आप इसको धारण कर लें। निश्चित रूप से आपको शिक्षा और एकाग्रता में जो समस्या है उससे आपको निदान मिलेगा। अब जो एक खास बात है, आपकी अगर कोई मनोकामना है, हर मनोकामना की पूर्ति के लिए आप क्या करें? आपके लिए अगर कोई भी मनोकामना आपके मन में है, चाहे वो संतान की प्राप्ति हो, धन की प्राप्ति हो या कोई अन्य मनोकामना, कोई भी मनोकामना हो, उसकी पूर्ति भी आप महाशिवरात्रि के दिन कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है? शिवरात्रि के दिन रात में नौ बजे के बाद ये उपाय आपको करना है।
करना क्या है? शिवलिंग के सामने सबसे पहले आप घी का एक मुखी दीपक जलाएं। इसके बाद शिवलिंग पर समी पत्र आप अर्पित करें और रुद्राक्ष की माला या एक रुद्राक्ष लाल धागे में पिरो करके भगवान शिव को अर्पित करें। नमः शिवाय का यथाशक्ति जप करें। जितनी बार हो सके उतनी बार आप नमः शिवाय नमः शिवाय का जप करते रहें और मनोकामना पूर्ण होने की प्रार्थना करें। इसके बाद रुद्राक्ष आप धारण कर लें, लेकिन रात को सोते समय आपको रुद्राक्ष निकाल करके रख देना है। फिर सुबह आप स्नान करके रुद्राक्ष को धारण कर सकते हैं। इसका एक दूसरा उपाय भी है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी हर मनोकामना पूर्ण हो तो इसके लिए शिवरात्रि पर 21 बेलपत्र पर चंदन से नमः शिवाय लिखकर शिवलिंग पर आप चढ़ाएं। इससे भी आपकी सारी इच्छाएं पूर्ण होगी। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि इस महाशिवरात्रि पर वो भी इन चीज़ों का फ़ायदा उठा करके उनके ज़िंदगी में जो समस्या है उन समस्याओं का वो निदान पा सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।